तो hey everyone, welcome back to Adroit Competitive Classes और मैं हूं मिशा। आज की जो क्लास है हमारी वो है प्रीपोजिशन की। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है प्रीपोजिशन। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो मैंने जो प्रीपोजिशन की क्लास रखी है वो बिल्कुल अलग रखी है। मतलब अगर कोई भी एग्ज़ाम आ रहा है और उसमें टॉपिक प्रीपोजिशन आ रहा है तो आप ये क्लास ले सकते हैं, जिसमें मैं बेसिक टू एडवांस साथ ही साथ फ्रेजल वर्ब्स और फिक्स्ड प्रेपोजिशन भी साथ साथ कराती जाऊंगी। तो आज के टॉपिक में हम आगे बढ़ते हैं और क्या देखते हैं, प्रीपोजिशन। देखिए, जब मैंने आपको क्या पढ़ाया था, पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ाया था, जिन्होंने वो क्लास नहीं देखी है वो जाके चेकआउट कर सकते हैं। उसमें एक पॉइंट था क्या, प्रीपोजिशन, और मैंने वहाँ पे भी एक्सप्लेन किया था प्रीपोजिशन क्या होता है। जैसे प्री को हम क्या बोलते हैं, प्री को हम बोलते हैं पहले, और पोजीशन क्या बताता है, स्थिति को बताता है। किसको बताता है, स्थिति को, यानी सिचुएशन को, पोजीशन को बताता है। और ये लगते किससे हैं, नाउन या प्रोनाउन से पहले लगते हैं, मतलब बाद में भी लग सकते हैं, ऐसा कोई ये नहीं है कि पहले ही लगेंगे, मतलब पर पहले ही लगते हैं। और ये क्या करते हैं, एक सेंटेंस को मीनिंगफुल बनाने के लिए हम प्रीपोजिशन का यूज़ करते हैं। जैसे कि मैं कहूँ कि मेरे हाथ, मैं मतलब लिख, मेरे हाथ में पेन है, मैं पेन से लिखती हूँ, आप चेयर पे बैठे हैं, आप अपने नोट्स पेन से लिख रहे हैं। तो जैसे हम क्लास के अंदर बैठे हैं तो हम क्या कर रहे हैं कि कुछ ऐसे वर्ड जिनको मैंने अभी हाईलाइटेड वे में बताया है और जोर डाल के बताया, वो सारे वर्ड क्या है, प्रीपोजिशन। लेकिन मैंने बताया है हिंदी में। इंग्लिश में क्या होते हैं, इंग्लिश में होते हैं जैसे अंडर हो गया, अपॉन हो गया, टुवर्ड्स हो गया, ठीक है, ओल्दो हो गया, दो, मतलब ये जो वर्ड होते हैं, थ्रू हो गया, अक्रॉस हो गया, ये सारे वर्ड क्या होते हैं, प्रीपोजिशन होते हैं। ओल्दो और दो तो कंजंक्शन होते हैं, मेरे मुंह से निकल गया। अब देखिए, आज हम जो पढ़ रहे हैं ना वो हम पढ़ रहे हैं कंफ्यूजिंग पेयर ऑफ प्रीपोजिशन। पहले हम जितने भी कंफ्यूजिंग पेयर हैं उनको कंप्लीट करेंगे कि जिनके मीनिंग मतलब जो दिखते मतलब एक साथ आते हैं और जिनके जो मीनिंग है वो भी एक जैसे होते हैं, लेकिन उनका जो यूज़ है वो अलग अलग होता है। तो आज हम पढ़ेंगे कंफ्यूजिंग पेयर ऑफ प्रीपोजिशन। तो सबसे पहला टॉपिक है बिटवीन और अमंग का। क्या है, बिटवीन और अमंग का। अब देखिए बिटवीन और अमंग क्या करता है, बिटवीन और अमंग, इन दोनों का ही मतलब क्या होता है, बीच में। इन दोनों का ही मतलब क्या होता है, बीच में। लेकिन हमको याद क्या रखना है, जो बिटवीन होता है ना वो लगता है दो लोगों के बीच में, यानी लगेगा किसके लिए, दो के लिए, लगेगा किसके लिए, दो के लिए। और अमंग जो है वो काउंट में किसके लिए लगता है, दो से ज्यादा के लिए। किसके लिए लगता है, दो से ज्यादा के लिए, यानी दो लोगों से ज्यादा के बीच में। तो इन दोनों में डिफरेंस एक यही है। अगर आपके लिए मैंने आपको पिक्चराइज भी किया हुआ है, जैसे कि ये देखिए, बिटवीन का मतलब क्या होता है, दो लोगों के लिए लगता है, यानी दोनों के बीच में। म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हस्बैंड और वाइफ के, किसके? बिटवीन हस्बैंड एंड वाइफ के बीच में होना चाहिए म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग। तो मैंने बिटवीन हस्बैंड वाइफ का यूज किया है, दो है तो इसलिए मैंने क्या यूज किया? बिटवीन। जैसे कि देखिए, और अमंग, अमंग क्या होता है? दो से ज्यादा के लिए। किसके लिए होता है? दो से ज्यादा के लिए। और ये सारा काउंट क्या है? दो से ज्यादा है। अब देखिए जो बाइक है ये किसके बीच में फंस गई है? दो कारों के बीच में। तो यहाँ पे काउंट किसका आया? दो का आया। लेकिन अगर मैं कह रही हूँ कि ये जो लड़की है ये दो से ज्यादा लोगों के बीच में है, तो मैंने क्या लगाया? अमंग लगाया। तो बस इतना सा डिफरेंस याद रखना है। बिटवीन और अमंग का मतलब होता है बीच में, बिटवीन लगता है दो लोगों के लिए और अमंग लगता है दो से ज्यादा लोगों के लिए। जैसे कि क्वेश्चन है, alms are alms were distributed among या बिटवीन the beggars. Alms का मतलब होता है दान देना। क्या होता है? दान। और यह हमने अनकाउंटेबल नाउन, काउंटेबल नाउन, यानी कि पूरे नाउन टॉपिक में पढ़ा था कि आल्म्स वो होता है जो प्लूरल नाउन को डिनोट करता है और अपने साथ प्लूरल ही वर्ब लेता है। क्या उसने प्लूरल वर्ब ले लिया? साथ साथ आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर करती हुई चल रही हूँ। और बांटा किसमें जाएगा? दी बेगर्स। और बेगर्स क्या है? प्लूरल है। और काउंट क्या दो का दे रहा है? अगर दो का काउंट देता तो वो हमें मेंशन करके देते दो लोग। और बेगर्स यहाँ पे प्लूरल है, काउंट किसका है? दो से ज्यादा है, इसलिए हम बिटवीन का यूज नहीं करेंगे, किसका यूज करेंगे? अमंग का। तो alms were distributed among the beggars. Next question है, the teacher distributed sweets among या बिटवीन देम। अब की बार जो टीचर्स है वो डिस्ट्रीब्यूट कर रही है क्या? स्वीट्स किन में? बिटवीन या अमंग देम। अब आप एक रूल याद कीजिए कि जब भी कोई प्रीपोजिशन आ जाती है, ये रूल है किसका? ये रूल है प्रोनाउन का। जब भी कोई प्रीपोजिशन आ जाती है तो प्रीपोजिशन के बाद हम हमेशा ऑब्जेक्टिव केस का यूज करते हैं। साथ साथ प्रोनाउन का रूल भी क्लियर कर दिया, इसीलिए यहाँ पे हमने दे नहीं लगाया, क्या लगाया? देम लगाया। और अब की बार जो टीचर है वो स्वीट्स डिस्ट्रीब्यूट कर रही है किस में? देम में। और देम दे का क्या है? ऑब्जेक्टिव केस। दे का क्या है? ऑब्जेक्टिव केस। और दे क्या है? प्लूरल प्रोनाउन है, इसीलिए। और प्लूरल प्रोनाउन दो से ज्यादा काउंट को बता रहा है, यानी हमें दो काउंट नहीं दिया गया, इसलिए हम यहाँ पे क्या लगाएंगे? अमंग लगाएंगे, बिटवीन नहीं लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the match will be played between या अमंग इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया की जो मैच है ना वो किनके बीच में खेला जाएगा? वो खेला जाएगा इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया के बीच में। दो चीजें आ गई, यानी मतलब दो से ज्यादा चीजें नहीं आई, क्या आई है? सिर्फ दो। क्या? इंडिया और पाकिस्तान, ओ सॉरी इंडिया और ऑस्ट्रेलिया। अगर पाकिस्तान होता कुछ भी दे देता, पर काउंट क्या है हमारा? सिर्फ दो। तो हम यहाँ पे किसका यूज करेंगे? बिटवीन का यूज करेंगे, किसका यूज नहीं करेंगे? अमंग का।
अगर वो यहाँ पे इंडिया ऑस्ट्रेलिया मेंशन नहीं करके देता, कुछ भी दे देता, लेकिन काउंट वो दो से ज़्यादा दे देता, तब हम किसका यूज़ करते, अमंग का यूज़ करते। बस एक यही डिफरेंस है किसमें, बिटवीन और अमंग में। I hope आपको बिटवीन और जो अमंग है वो अच्छे से समझ आ गया होगा। अब उससे रिलेटेड कुछ और हाईलाइटेड पॉइंट्स है वो मैं आपको बता देती हूँ। बिटवीन का यूज़ दो से ज़्यादा के लिए भी होता है, ये नहीं कि सिर्फ दो, ये है एक्सेप्शनल केस, दो से ज़्यादा के लिए भी होता है, लेकिन कब, जब उसमें क्या बताया जाए, म्यूचुअल रिलेशनशिप बताया जा रहा हो या उनके बीच में कोई म्यूचुअल रिलेशनशिप हो। There is a tournament to be played between India, Australia and New Zealand. भाई जो टूर्नामेंट है ना वो इन तीनों के बीच ही खेला जाएगा, ये एक म्यूचुअल क्या है, ये एक म्यूचुअल रिलेशनशिप है, इसीलिए हमने यहाँ पे क्या लगाया, बिटवीन लगाया। ये था इसका एक्सेप्शनल केस। नेक्स्ट है there is an alliance between three European nations. अब ये जो अलायंस वर्ड है ना, अलायंस किसको बताता है, म्यूचुअल रिलेशनशिप को, कि ये जो अपनी अलायंस बना रहे हैं उसको वो किनके बीच में, थ्री यूरोपियन नेशंस। बेशक बेशक काउंट तीन है तब भी हम उसके साथ क्या लगाएंगे, बिटवीन लगाएंगे। तो बिटवीन का एक्सेप्शनल केस ये है, जब भी म्यूचुअल रिलेशनशिप यानी कोई पारस्परिक संबंध बताया जाता है तब भी हम किसका यूज कर सकते हैं, बिटवीन का यूज कर सकते हैं। और बिटवीन के बाद हमेशा जो केस आता है वो क्या आता है, ऑब्जेक्टिव केस। तब ये रूल मैंने अभी आपको लास्ट में बता दिया, बाकी फिर भी रूल रिवाइज करा देती हूँ। जब भी लेट आ जाए, बिटवीन आ जाए, एक्सेप्ट आ जाए और कोई भी प्रीपोजिशन आ जाए, तो हम सिर्फ और सिर्फ अगर प्रोनाउन का कोई केस आएगा तो वो आएगा ऑब्जेक्टिव केस। तो इसलिए there is no enmity between him and me या ही एंड I, कि भाई यहाँ पे दुश्मनी किनके बीच में नहीं है, बीच में की बात हो रही है। और बिटवीन लगता किसके लिए, दो से, मतलब दो के लिए लगता है, दो से ज्यादा के लिए भी लग सकता है जब कोई म्यूचुअल रिलेशनशिप हो। इनमें म्यूचुअल रिलेशनशिप नहीं है और काउंट क्या है, दो है। बस ही क्या है, हिम का ऑब्जेक्टिव केस, मी क्या है, आई का ऑब्जेक्टिव केस। ये ही का है और ये आई का है। तो अब देखिए ये दोनों ऑब्जेक्टिव केस है और ये ही और आई क्या है, सब्जेक्टिव केस है, और हमें तो क्या चाहिए, ऑब्जेक्टिव केस, इसलिए यहाँ पे क्या सही हो जाएगा, हिम एंड मी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है बिटवीन के बाद एंड। अब कल अभी हमारा जो टॉपिक था कंजंक्शन, कंजंक्शन में क्या था कि हम पेयरिंग पढ़ रहे थे कि बिटवीन का पेयर क्या हो जाएगा, एंड हो जाएगा। बिटवीन का पेयर क्या होगा, एंड होगा। नो सूनर का पेयर then होगा। हार्डली, स्केर्सली, बैडली, हार्डली और स्केर्सली का पेयर क्या होगा, वेन होगा। तो बिटवीन का पेयर हमेशा क्या होगा, एंड, और फ्रॉम का पेयर क्या होगा, टू। ये था हमारे कंजंक्शन। मतलब एक पॉइंट से जितने भी रूल बनते हैं अलग अलग टॉपिक से भी, वो सारे मैंने यहाँ पे आपको मेंशन कर दिए हैं। The meeting will be held between कब से कब तक, टेन ए एम से लेकर के फोर पी एम तक, तो बिटवीन का पेयर क्या होगा, एंड होगा। फ्रॉम का पेयर क्या होगा, टू। जैसे मैं आपकी क्लास कब से कब तक लूंगी, फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे, तो मैंने क्या किया, पेयर सही किया, मतलब फ्रॉम का पेयर क्या होगा, टू, और बिटवीन का पेयर क्या होगा, एंड। तो जितने एक्सेप्शनल केसेस थे साथ साथ मैंने बता दिए, और जितने अलग अलग टॉपिक से रूल बन रहे हैं वो भी मैं आपको बताती चल रही हूँ। अब देखिए बिटवीन के बाद अगर कोई भी नाउन आएगा या प्रोनाउन, मतलब नाउन या प्रोनाउन हमेशा हमेशा किस फॉर्म में होना चाहिए, प्लूरल फॉर्म में। अभी जो हमने एक रूल पढ़ा था जिसमें हमने अभी हमने पढ़ा क्वेश्चन पढ़ा था बिटवीन देम, हमने ही she it का यूज क्यों नहीं किया, क्योंकि यहाँ पे हमेशा क्या आता है, प्लूरल नाउन आता है। और दो काउंट हम क्यों लेते हैं, क्योंकि जो बिटवीन है वो लगता ही किसके लिए, या तो प्लूरल प्रोनाउन के लिए या तो प्लूरल नाउन के लिए। अगर हम एक लगाते ना तब हमारा सेंटेंस क्या हो जाता, गलत। देखिए सारे रूल को हम सेटिस्फाइड करते हुए चल रहे हैं। जैसे बिटवीन the countries, country होता तो गलत हो जाता बिटवीन the countries, और किसी दो कंट्री के बारे में बात होता वो हम यहाँ आगे बता देते, और बिटवीन का पेयर हम क्या लगाते, एंड लगाते। नेक्स्ट है बिटवीन the students, कौन कौन से स्टूडेंट्स, राम एंड श्याम, तो बिटवीन का पेयर भी क्या हो जाता, राम, बिटवीन का पेयर क्या हो जाता, एंड हो जाता। बिटवीन देम, दे का ऑब्जेक्टिव केस है और दे क्या है, प्लूरल प्रोनाउन है। बिटवीन अस, अस भी क्या है, प्लूरल प्रोनाउन है, लेकिन किसका, वी का ऑब्जेक्टिव केस है। और बिटवीन अपने बाद हमेशा सिर्फ और सिर्फ केस कौन सा लेता है, ऑब्जेक्टिव केस लेता है। नेक्स्ट देखिए, जब बिटवीन किसको बता रहा है, दो काउंट को बता रहा है, तो इसके बाद हम कभी भी ईच या एवरी का यूज नहीं करते। क्यों? क्योंकि ये क्या है, ये डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन है, और डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन ईच यूज होता है किसके लिए, दो के लिए भी होता है और दो से ज्यादा के लिए भी होता है। लेकिन जो एवरी होता है ना वो सिर्फ और सिर्फ दो से ज्यादा के लिए होता है। तो एवरी तो हम तभी यूज नहीं कर सकते क्योंकि कोई म्यूचुअल रिलेशनशिप नहीं है, और बिटवीन भी दो को बताता है, तो ये क्या बना देगा, सेंटेंस को सुपरफ्लुअस बना देगा, मतलब जितने की हमें जरूरत नहीं है उससे ज्यादा को बना देगा। इसलिए हम इस सेंटेंस में ईच या एवरी का यूज बिटवीन के साथ नहीं कर सकते। जैसे बिटवीन ईच बॉय नहीं होगा, बिटवीन ईच गर्ल बिल्कुल नहीं होगा, सेंटेंस क्या हो जाएगा, बिल्कुल गलत हो जाएगा। नेक्स्ट रूल क्या है, नेक्स्ट रूल है बिसाइड और बिसाइड, कि डिफरेंस किसमें हमें बताना है, बिसाइड और बिसाइड में। बिसाइड और बिसाइड्स, देखिए दोनों का मतलब ही क्या होता है। देखिए जो ये वाला बिसाइड होता है ना, ये बिसाइड बताता है बगल में, किसको बताता है, के बगल में। और ये वाला जो बिसाइड होता है ये हमेशा बताता है के अलावा। क्या बताता है, के अलावा।
यानी कि एडिशन में, जिसको हम क्या बोलते हैं, अतिरिक्त बोलते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, अतिरिक्त बोलते हैं। जैसे कि देखिए कि जो रिया डांस बिसाइड लिया, कि भाई जो रिया है ना वो किसके साइड में डांस कर रही है, वो लिया के साइड में डांस कर रही है, यानी उसके बगल में डांस कर रही है। तो यहाँ पे हम इसको क्या बोलते हैं, एक बिना एस वाला बिसाइड होता है बगल में, और एस वाला बिसाइड्स होता है इसके अतिरिक्त, कि इसके अलावा और भी क्या चीज़ है, एडिशन में क्या है, इसके अतिरिक्त और क्या है। जैसे कि Riya has many friends besides Liya, कि भाई लिया के और भी दोस्त है, मतलब रिया के मैनी फ्रेंड्स, ज्यादा फ्रेंड है लिया के अलावा भी, लिया मतलब उसके अतिरिक्त भी और दोस्त हैं। एडिशन फॉर्म में हम किसका यूज करते हैं, बिसाइड्स का यूज करते हैं। देखने में एक जैसे लगता है बट डिफरेंस एस का है और सेंस भी इन दोनों का बिल्कुल अलग है। जैसे कि ही सेट बिसाइड मी, वह कहाँ पे बैठा है, मेरे बगल में। कहाँ पे बैठा है, बगल में। और प्रीपोजिशन के बाद अगर कोई भी प्रोनाउन लग जाता है तो वो किस केस में आना चाहिए, ऑब्जेक्टिव केस में। और आई का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, मी होता है। और ये बिसाइड किसको बताता है, के बगल में। क्या बताता है, के बगल में या बगल में, बिल्कुल साइड में जो कोई बैठा हो। Besides his children his nephew and niece were also present at the ceremony, कि भाई उसके चिल्ड्रन के अलावा भी कौन कौन आया है, उसका नेफ्यू आया है, नीज आया है, ये सब भी कहाँ आए हैं, सेरेमनी में प्रेजेंट है, यानी अतिरिक्त, इसके अतिरिक्त भी। ठीक है, तो बिसाइड और बिसाइड्स में बस एक यही छोटा सा डिफरेंस है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, बिसाइड और बिसाइड। देखिए बिसाइड क्या होता है, के साथ और के बगल में भी हो सकता है। क्या होता है, साइड ऑफ। ये देखिए मैंने बस बोल दिया एट the side of और नेक्स्ट टू, इसका मतलब ही क्या होता है, बगल में। बाकी आप ये भी लिख सकते हैं के साथ, जो भी आपको समझ आए। और बिसाइड्स क्या होता है, एडिशन यानी कि अतिरिक्त, कि इसके साथ साथ ये भी, तो ये किसको डिनोट करता है, एडिशन को भी डिनोट करता है। ये रहा, ये यहाँ पे लिखा हुआ है इन एडिशन टू। जैसे कि एग्जाम्पल है, I was sitting beside my mother in the car, कि वह कहाँ पे बैठी है, अपने मदर के साइड में बैठी है, बगल में बैठी है, कार में, अपने मदर के बगल में बैठी है। There was a table beside the bed on which there was a book, कि भाई जो टेबल के बिसाइड, मतलब बेड के बिसाइड में क्या है, टेबल थी, तो उसके बगल में टेबल थी। नेक्स्ट है besides his relative he invited his friends too, कि भाई उसने अपने रिलेटिव्स के अलावा किसको इनवाइट किया, अपने फ्रेंड्स को भी इनवाइट किया हुआ है। What other type of food do you like besides Chinese, कि भाई आपको चाइनीज के अलावा और कितने तरीके का खाना पसंद है और कितने टाइप का खाना पसंद है। तो एक बिसाइड क्या हो गया, बगल में यानी साइड में, और एक बिसाइड्स क्या हो गया, इसके अतिरिक्त यानी एडिशन में चीजें क्या हैं। अब हम पढ़ते हैं क्या, सिंस और फोर। सिंस और फोर आपको याद होगा जब मैंने टेंस पढ़ाया था और टेंस की क्लास ली थी तो उसमें मैंने बहुत बार जिक्र किया है सिंस और फोर का। जब मैं टेंस कौन सा कराती हूँ, जब मैं टेंस करा रही थी परफेक्ट कॉन्टिन्यूस, कौन सा टेंस कराया था? परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, चाहे वो प्रेजेंट हो, चाहे वो पास्ट हो, चाहे वो फ्यूचर हो। तो ये क्या होता है, परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में हम हमेशा टाइम का जिक्र करते हैं और टाइम का जिक्र करने के लिए हम हमेशा क्या लगाते हैं, सिंस और फोर को लगाते हैं। किसको लगाते हैं? सिंस और फोर को। सिंस बताता है निश्चित टाइम, यानी कि पॉइंट ऑफ टाइम को बताता है। किसको बताता है? पॉइंट ऑफ टाइम को। और वहीं पे जो फोर होता है वो किसको बताता है? पीरियड ऑफ टाइम को, यानी कि किसको बताता है कि टाइम कितना चला है, पीरियड उसका बताना, अंतराल उसका बताना कि क्या समय है। तो ये है सिंस और फोर का रूल। ये देखिए कि for example I have been studying, कौन सा टेंस हो गया ये? हैज have के साथ बीन और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G पर प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस को डिनोट करता है। सिंस नाइन ए एम, हमें बिल्कुल एग्जैक्ट पॉइंट करके टाइम बताया गया है कि वो कब से पढ़ रही है भाई, नाइन ए एम से। मैं कब से पढ़ रहा हूँ? नाइन ए एम से, इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लगाया, since. Next, she has been a teacher since two thousand fifteen. तो टाइम के लिए हम हमेशा किसका यूज करते हैं? टाइम के लिए हम हमेशा सिंस और फोर का यूज करते हैं। ये बताता है स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ टाइम और ये बताता है ड्यूरेशन। क्या बताता है? ड्यूरेशन, यानी कि हम पीरियड भी बोल सकते हैं, पीरियड ऑफ टाइम। जैसे कि क्वेश्चन है I have been studying for three hours, कि भाई वो तीन घंटे से पढ़ रहा है, कौन से तीन घंटे नहीं पता, हम ड्यूरेशन बता रहे हैं। अगर हम एग्जैक्ट बता देते ना टेन ए एम से, तब हम क्या बोलते, सिंस लगाते। ऐसे she will be in the office for two hours, कि वो कितने घंटों के लिए है ऑफिस में, दो घंटों के लिए है। तो पीरियड ऑफ टाइम के लिए हम क्या लगाते हैं, फोर, और पॉइंट ऑफ टाइम के लिए हम क्या लगाते हैं, सिंस। नेक्स्ट हमारा कंफ्यूजिंग पेयर है इन स्पाइट और डिस्पाइट। इन स्पाइट और डिस्पाइट, जिसका मतलब होता है के बावजूद। इन दोनों का ही मतलब क्या होता है, के बावजूद। बस इसका जो मेन रूल है ना, ये आप यहाँ पे हाईलाइट करके लिख लीजिए कि जो इन स्पाइट होता है वो अपने साथ हमेशा क्या लेता है, ऑफ लेता है। हमेशा क्या लेता है, ऑफ। मतलब इन स्पाइट के साथ ऑफ लगाना जरूरी है। लेकिन जो डिस्पाइट होता है, डिस्पाइट के साथ कभी भी ऑफ नहीं लगता, कभी भी ऑफ नहीं लगता। ऐसे करके एरर दिया जाता है एग्जाम में, क्योंकि इन स्पाइट और और डिस्पाइट ऑफ दोनों का मतलब ही होता है के बावजूद। In spite is always followed by the preposition of, ये किससे फॉलो की जाती है, हमेशा ऑफ। और despite does not follow the preposition of, यानी इसके साथ हम कभी भी क्या नहीं लगा सकते, ऑफ नहीं लगा सकते। It is considered to be less formal than despite, कि ये क्या होता है कि डिस्पाइट से थोड़ा कम फॉर्मल होता है और जो इन स्पाइट ऑफ होता है ये थोड़ा फॉर्मल होता है, to be bit formal than in spite, यानी कि डिस्पाइट फॉर्मल होता है और इन स्पाइट थोड़ा कम फॉर्मल होता है। It is written as three word in spite of, ये कैसे लिखा जाता है, तीन वर्ड्स में लिखा जाता है इन स्पाइट ऑफ।
जबकि जो डिस्पाइट होता है वो अकेले लिखा जाता है, यानी कि सिर्फ डिस्पाइट करके लिखा जाता है। जैसे कि क्वेश्चन है in spite of working hard he failed, कि भाई इतनी मेहनत करने के बावजूद भी वह क्या क्या हो गया था, फेल हो गया था। तो इन स्पाइट के साथ तो हम किसका यूज करते हैं, ऑफ का यूज करते हैं, जो कि सही है। इसका मतलब भी क्या होता है, क्या के बावजूद। नेक्स्ट है despite being rich he is not happy, कि भाई अमीर होने के बावजूद भी वह क्या नहीं है, खुश नहीं है। और अगर वो यहाँ पे डिस्पाइट के साथ ऑफ they देता पेपर में तो वो क्या हो जाता, गलत। लेकिन अगर वो इन स्पाइट के साथ ऑफ नहीं देता तो भी हो जाता गलत। हमें इन स्पाइट के साथ ऑफ लगाना है, लेकिन डिस्पाइट के साथ ऑफ नहीं लगाना। और दोनों का ही मतलब क्या होता है, के बावजूद। देखिए हर रूल से जो कंफ्यूजिंग पेयर है उससे जो छोटे छोटे रूल पूछे जा रहे हैं वो सब मैं आपको यहीं पे मेंशन करके बता रही हूँ कि एरर किस तरीके से दिए जाएंगे। नेक्स्ट आता है विद और बाय। देखिए एक तो विद का मतलब क्या होता है, साथ। एक तो विद का मतलब क्या होता है, साथ। एक बार रूल याद कीजिए सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का, जिसमें विद का जिक्र हुआ था कि जब भी दो नाउन को या दो सब्जेक्ट को as well as, together with, with, along with, in addition to, rather than, besides, इनसे जोड़ दिया जाता है तो वर्ब किसके अकॉर्डिंग आती है, फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। जुड़ने का काम करते हैं साथ, यानी किसको दिखाते हैं, साथ को। लेकिन प्रीपोजिशन में इस विद का मतलब क्या है, से। इस विद का मतलब क्या है, से। और बाय का मतलब क्या होता है, के द्वारा। बाय का मतलब क्या होता है, के द्वारा। अब देखिए प्रीपोजिशन में इसका यूज हम कैसे करेंगे। विद यूज होता है टूल्स, यानी कि किसी भी औजार के लिए, मतलब जिससे हम काम कर रहे हैं। और बॉडी पार्ट्स के लिए भी हम किसका यूज करते हैं, विद का यूज करते हैं। और वहीं पे जो बाय होता है वो किसके लिए यूज होता है, ट्रांसपोर्टेशन के लिए। जैसे कि मैं कहूँ आप किससे आए थे तो आप बोलोगे ना by car, by train, by bus. तो ये सब क्या है, ट्रांसपोर्टेशन से, सारे ट्रांसपोर्ट है। तो इसके साथ भी हम किसका यूज करते हैं, बाय का। कम्युनिकेशन के लिए भी कि भाई आप किससे बात करते हैं, तो जो भी इंस्ट्रूमेंट, जिस भी चीज़ से आप बात कर रहे हैं कम्युनिकेशन के लिए, जो भी जरिया यूज़ कर रहे हैं उसके लिए भी हम किसका यूज़ करते हैं, बाय का यूज़ करते हैं। जो भी वर्ब I N G form में होती है और एक्सप्रेस कर रही हो कैसे, I N G form वाली वर्ब कौन सी थी, जीरंड भी बोलते हैं उसको, प्रेजेंट पार्टिसिपल भी बोलते हैं उसको, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G यानी we four भी बोलते हैं। और पैसिव सेंटेंस के लिए भी हम किसका यूज करते हैं, बाय का यूज करते हैं। जैसे कि पैसिव सेंटेंस क्या होता है कि ये जो बुक है किसके द्वारा लिखी गई है, this book is written by me, यह किताब किसके द्वारा लिखी गई है, मेरे द्वारा लिखी गई है। और सेंटेंस क्या है, बाय, और पैसिव वॉइस की पहचान ही क्या होती है, हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। ये पहचान है पैसिव वॉइस की। अब एक एग्जाम्पल दे, देख लेते हैं। I write with a pen. हम कभी भी नहीं बोलते बाय पेन, ये बोलना गलत होता है। हम बोल तो देते हैं नॉर्मल लाइफ में, बट ये सेंटेंस बोलना जो है वो ग्रामेटिकली बिल्कुल गलत होता है। यहाँ पे अ पेन क्या है, एक टूल है, और औजार के लिए जब भी हम कोई बात करते हैं तो उससे पहले हम बाय नहीं लगाते, क्या लगाते हैं, विद लगाते हैं। और ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ही बार पूछा गया है, जो सुनने में सही लगता है बट होता गलत है। नेक्स्ट है you must clean the floor with a broom. आपको अपना फ्लोर किससे साफ करना चाहिए, किसके साथ? ब्रूम का मतलब होता है झाड़ू, ब्रूम का मतलब क्या होता है, झाड़ू। नेक्स्ट है try to catch me with your arms, कि आप मुझसे किससे पकड़ो, अपने आर्म से। और आर्म्स क्या है यहाँ पे, बॉडी पार्ट है, और बॉडी पार्ट के लिए भी हम किसका यूज करते हैं, विद का यूज करते हैं। नेक्स्ट है you can contact me by email. अब किसकी बात हो रही है यहाँ पे, कम्युनिकेशन की, कि आप मुझसे किससे कांटेक्ट कर सकते हैं, ईमेल से। और ईमेल यहाँ पे क्या है, कम्युनिकेशन के लिए, इसीलिए हमने यहाँ पे क्या लगाया, बाय लगाया। I got wealthy by selling cars, कि मैं अमीर किससे हुआ हूँ, कार को सेल करके हुआ हूँ। और सेलिंग यहाँ पे क्या है, सेलिंग यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G form को डिनोट कर रहा है। नेक्स्ट है the book was written by Mark Twain, और ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है, मार्क ट्वेन द्वारा लिखी गई है। और रिटर्न क्या है यहाँ पे, we three form है, क्योंकि हेल्पिंग वर्ब कोई भी हो अगर उसके साथ we three form लगती है और सेंटेंस में बाय लग रहा है तो समझ जाइए वो सेंटेंस किस में है, पैसिव वॉइस में है। जैसे कि the paper the paper was signed by him with a Parker pen in the black ink. देखिए जो पेपर है वो साइन किसके द्वारा किया गया, जब भी हम द्वारा की बात करते हैं। और एक चीज और, एक ये नॉर्मल सेंस है, चाहे तो आप ये लिख सकते हैं, विद जो है वो लगता है नॉन लिविंग थिंग्स के लिए, मतलब जनरली लगता है, ये नहीं कि हमेशा। और जो बाय होता है वो लगता है लिविंग थिंग्स के लिए जनरली, क्योंकि ट्रांसपोर्ट तो है नहीं लिविंग थिंग, फिर भी हम बाय लगा रहे हैं क्योंकि वो चलाया किसी और के द्वारा जाता है, इसीलिए हम बोलते हैं बाय बस, बाय ट्रेन, या जो भी हम ट्रांसपोर्ट लगा रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे कि जो पेपर है वो किसके द्वारा साइन किया जा रहा है, बाय हिम। और बाय क्या है, प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद अगर कोई भी केस आता है तो ऑब्जेक्टिव केस। अब पार्कर पेन क्या है यहाँ पे, टूल है, तो इसीलिए हमने यहाँ पे क्या लगाया, विद लगाया, और विद यहाँ पे क्या है, बिल्कुल सही। लेकिन यहाँ पे एक चीज और मेंशन करी गई है, क्या, इन ब्लैक पेन। अगर यहाँ पे ब्लैक पेन होता तब तो हम यहाँ पे क्या लगाते, विद लगाते। लेकिन जब भी किसी इंक की बात आ जाए, आप ब्लैक इंक से लिख रहे हो, रेड इंक से लिख रहे हो, ग्रीन इंक से, मतलब अगर आप कोई भी कलर मेंशन कर रहे हो या कोई भी पेन का कलर मेंशन करो, लेकिन अगर आपने उसमें वर्ड ऐड कर दिया ना इंक, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सेप्शनल केस है। अगर वो वर्ड ऐड हो जाता है इंक, तो हम कभी भी विद नहीं लगाएंगे, बाय नहीं लगाएंगे, सिर्फ और सिर्फ क्या लगाएंगे, इन।
चाहे आप किसी भी इंक से लिख रहे हो, रेड, वाइट, ब्लैक, ग्रीन, कोई भी इंक हो, हम सिर्फ प्रीपोजिशन किसका यूज़ करेंगे, इन का यूज़ करेंगे। और ये चीज़ मैंने यहाँ पे मेंशन कर दी है एक्सेप्शनल केस में। नेक्स्ट है the snake was killed by the man. किसके द्वारा स्नेक मारा जा रहा है? बाय the man. और सेंटेंस किसमें है? पैसिव वॉइस में। और किस टूल से मारा गया? अ स्टिक, यानी एक लकड़ी से मारा गया। और यहाँ पे इसलिए हम टूल की बात कर रहे हैं, इसीलिए हम यहाँ पे क्या लगाएंगे? विद लगाएंगे। और यहाँ पे पैसिव वॉइस सेंटेंस के लिए भी हम क्या लगा देंगे? बाय लगा देंगे। नेक्स्ट है you can not catch a big fish with a small rod, कि आप एक छोटे से रोड से क्या नहीं कर सकते, एक बड़ी फिश को कैच या पकड़ नहीं सकते। और ये अ स्मॉल रॉड, छोटी रॉड एक टूल है और टूल के लिए हम क्या लगाते हैं? विद लगाते हैं। तो I hope आज के जो हमारे कंफ्यूजिंग पेयर हैं प्रीपोजिशन के, वो बहुत ही सिंपल तरीके से विद पिक्चर देखे। मैं सोचती हूँ इमेजिनरी थिंग हमको ज़्यादा याद रहती है रट्टाफिकेशन से, इसलिए मैंने हर चीज़ की इमेज के साथ आपको हर चीज़ समझाई है। साथ साथ एक्सेप्शनल केसेस भी लिखवा लिखवाए हैं। प्रीपोजिशन पूरे ग्रामर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आपने प्रीपोजिशन को अच्छे से पढ़ लिया, फिलिंग इन the blanks अच्छे से कर पाओगे, सेंटेंस इंप्रूवमेंट अच्छे से कर पाओगे, क्लोज टेस्ट में ये आपकी बहुत हेल्प करेगा जब हम फिक्स्ड प्रेपोजिशंस पढ़ेंगे, क्योंकि दो दो क्वेश्चन तो प्रीपोजिशन से आ ही जाते हैं। तो ये थी आज की आपकी प्रीपोजिशन की पहली क्लास। नेक्स्ट क्लास इससे भी अच्छी रहेगी, ये मैं आपसे प्रॉमिस करती हूँ। तो मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट क्लास में एक नई अच्छे अच्छे प्रीपोजिशंस के साथ। तो आज का अपना टाइम देने के लिए thank you. अगर वीडियो अच्छी लगती है प्लीज़ लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए चैनल को। Thank you so much.